दोस्तों कि आपको पता है कि नाभी पर तेल लगाने से कई फायदे मिलते हैं साथ ही ये रोज मरा के हिल्थ परहसणियों से भी रहत दिलाते हैं आईरुबेद में ऐसा माना गया है कि नाभी हमाडे सरीर की सबी क्रियाओं को नियंतृत करती है इसलिए नाभी पर तेल लगाने से सरी को कई तरीकों से फाइदा मिलता है नाभी के लंबे समय तक गंदे रहने और नमी रहने के कारण उसमें संक्रमन का होना संभब हो जाते है नाभी की सफाई ना होने के कारण उसमें बैक्टिरिया उत्पन हो जाते है इससे बचने के लिए आप नाभी की सफाई कर सकते है नाभी को साप रखने के लिए आप तेल का प्रयोग करे इसके लिए आप सरसो का तेल और नाडिल के तेल का आप प्रयोग कर सकते है इन तेलों में एंटी बेक्टरियल और एंटी फंगल गुन पाए जाते है जो की नाभी में संक्रमन को होने से रोकते है नाभी में तेल लगाना एक बहुत ही पुरानी पक्रिया है बहुत सारे तेलों में एंटी बैक्टरियल गुन पाये जाते है नाभी हमारी सरीर का मध्य बिंदू होता है नाभी में तेल लगाने के फाइदे सुनकर आप आश्चरिय में पर सकते है नाभी में तेल डालने से आप अपने तौचा को चमकदर, दाग धबो रहिद, सुन्दर और नीडोगी बना सकते है दोस्तो नाभी में रोजना सरसो का तेल लगाने से बहुत लाब होते है इसे फटे हुए होट नरम हो जाते है इसके अलाबा इसे आखो की जलन, खुजली और सुखापन भी ठीक हो जाते है नाभी में तेल लगाने से सरी के किसी भी भाग में सुजन की समस्या खतम हो जाती है सरसो का तेल नाभी पर लगाने से घुठने के दर्द में भी रहत मिलती है नाभी पर सरसों के तेल लगाने से हमारे चेहरे की रंगत बढ़ जाती है इसलिए आपको रोजाना नाभी पर सरसों के तेल लगाना चाहिए नाभी पर सरसों के तेल लगाने से पिंपल्स और दाग धब्बे ठीक होते है ना भी पड सर्सों के तेल लगाने से हमारा पाचन तंथ भी मजबूत होते हैं दोस्तो आपको हमारी यह जानकरी कैसे लगी आपको हमारी यह वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को like और share जरूर करें दोस्तों अगर आपने आभी तक हमण इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ इन नोटिफिकेशन बेल को भी एनेवेल जरूर कर लीजिए तो दोस्तों तब तक के लिए टेक केर बाइबाई